आज दे साखे विचस जानांगे कि गुर्गोविन सिंग जी ने अपने आखरी शब्दा विच की क्या उन्हा ने अपने संतानों की समझाया उन्हा दे सचखंड से जान दी वजा की सी एगल उस वे ले दी है जो गुर्गोविन सिंग जी जी ने इस दी क्या बहादूर शाद जी जनाल वद्धियाचारियां सी एवे एक सरिंदे नवाब वजीर खान नो चिंता होन लगी उन्हें अपने दो बठाना नो गुरु जी दिव मारंदा हुकम दिता क्योंकि उन्हों डर सी बहादूर शाद ना वद्धियाँ ये निजदी किया उदेले कितने किते खत्रा बन सक दिया है उन्हों दोवे पठान गुरु जी दा गुप तरीके देनाल पिछा करन लगे जोदो गुरु गोविन सिंग जी अपने कक्षविच अराम कारे सी तथ दोवे पठाना विचो एक पठान उना दे कक्षविच गया ते दूजा बार लुक के खड़ा हो गया पहले पठान ने अपना चाकू कड़िया ते गुरु जी दे हमला कर देता चाकू गुरु जी दे दिल दे हिटा लगया पर इस तो पहला कि यो गुरु जी दे दूजा वार्थ कर सके गुरु गोविन सिख्जी ने अपनी किरपान कड़ी ते उन्हों मार देता जिदे कक्ष्टो बार खड़े पहिरादारा ने जो तो कुछ आवाजा सुनिया ते उसे वले गुरु जिदे कक्ष्वाल दोड़े तारा कुछ वेक के दूचा पठान डार के उथो दोड़ गया ओहले थोड़ी दूड़ी किया सी कि एक सीख्ष ने उस पठान उते भी हमला कर दिता ते उन्हों उच्छा कि तो कौन है ते कित्थू आया है तो उस पठान ने सच सच दस देता कि उन्हों वजीर खाने गुरु जिदे मारनली पेजिया है व्याज जिदे गुलाया गया उन्हें गुरु जिदे काव दे सलाई कीते पर हुन चिंता ऐसी कि काव बढ़ा गेरा सी एक ठीक कदो होएगा ते किवें होएगा उधर पंजाब विच संकता गुरु जिदे इंतिजार कर रही है सी पर गुरु जिदे काव बढ़ा केरा सी आप जी कोडीती सवारी करंदे खालते विच नहीं सी उन्गुरु साइब जी ने पंजाब जानली कि जथ्था त्यार किता गुरुजी ने क्या पंजाब जानवले जथे दी अगवाई जरी है बंदा सिंग बहादुर जी करनगे गुरुजी ने इस बंदा सिंग बहादुर जी नो अपनी कुछ सगाता पेट के तिया जिवें पंज तीर, नगाळा ते केसरी निशान जो की खालसा दी पहचान है हुन पुरुजी ने पंज प्यारे नो खड़ा किता ते बंदा सिंग चिनु क्या एफ पंज प्यारे हमेशा तो अड़े नाल रहेंगे एना दी रजा विच ही तो अनु चलना है ते एना दे हुकम तो अनु मनना ही पहेगा तद उना ने पंज प्यारे नो भी समझाया कि तो अनु भी बंदा सिंग बहादुर जी दा त्यान रखना है जी कदे वियो खाल सा पत्ते निती तो टक बगा जानना तो तुसी उना दू सही रात लेके आना है गुरुजी ने हुकम दिता कि काल स्वेरे जथा पंजाब जावेगा पर अगले दिन स्वेरे जरो जथा त्यार सी गुरुजी ते जखम नो विखली वैद आया ते वयाद ने दसे आ कि गुरुजी ते शरीर ते जहर ते फैल दाई जा रहे है एनना सुन्दे ही सारे कब रागए गुरुजी ने उना सारे नो गुलाया ते क्या चिंता ना करो उस अकाल पुरत ती रजा विच रैन विच ही सब्दी पलाई है गुर्जी ने पाई देया सिंग जी नो किया कि तुसी गुरुगरं साहीब जी ता परकाश करो मैं इक रसम करनी है गुरु साहीब जी ने क्या मैं फैसला ता वैसे वेसाखी वाले दिन ही काल लया थी जो तो मैं पांच प्यारिया नू अमरी चकाया थी उन्हाने गुरु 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 गुर पर राब नू प्यार करन वाले जनम मरंद चक्रा विच नी फासे ते ना ही पहलिया पाज़्चाईयां तो अनू छड़के गियां सी ते ना ही मैं तो अनू तो अनू छड़के जावांगा पर रे पांची तत्वाना बने वाया शरीर छड़के असी अकाल पूरक विच मिल जावांगे जेड़ा भी सानू सच्चे मनन याद करेगा उधे अग्यासी हमेशा हाजर रवांगे एनना कहके गुरुजी ने क्या हून मेरे जानदा विला आ गया है वाय गुरुजी ता खाल सा वाय गुरुजी ती फते कहके गुरुजी अपने कक्ष्वी चले गए ते ओते ही आप जी सच्ख़ डविच चले गए